नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। देखिए, इस बार का लोकसभा चुनाव बेहद दिलचस्प रहा। कई सीटें चर्चा का केंद्र रही, कई चेहरे इस बार बिहार की राजनीति को बढ़ाते नजर आए। बता दें कि बिहार हमेशा से ही अपने यूनिक रहने के अंदाज से जाना जाता है। इस बार के लोकसभा चुनाव में भी यहाँ का यूनिक नजारा देखने को मिला। इस बार यहाँ पर चार ऐसे लोकसभा उम्मीदवार रहे जिन्होंने अनोखा बदला पूरा किया है। जी हां, हम आपको इस खबर में बताएंगे कि आखिर बिहार में ऐसे कौन से उम्मीदवार रहे जो पिछले बार हारे थे और इस बार जीत हासिल करके उन्होंने अपना बदला पूरा किया है। देखिए, इसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो है लालू प्रसाद यादव की बेटी मीसा भारती का। मीसा भारती अनोखी मिसाल बन चुकी हैं। जी हाँ, उन्होंने अपने साथ साथ अपने पिता का भी बदला चुकाया है। दरअसल पाटलिपुत्रा सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाई गई है। बिहार के इस चुनाव में कई प्रत्याशियों ने अपनी पिछली हार का हिसाब बराबर कर लिया है। उन्हीं में से एक है मीसा भारती। इन्होंने पिछले चुनाव में सांसद बनने की राह में जो बाधा बनने वाले इंसान थे उनको हराकर रास्ता उन्हीं का रोक दिया। इसमें एनडीए और महागठबंधन दोनों ओर से उम्मीदवार शामिल थे। देखिए, पहले सीट की हम बात कर रहे हैं, मीसा भारती की बात कर रहे हैं, जिनका मुकाबला रामकृपाल यादव से था। देखिए, बड़ा उलटफेर इस बार मीसा भारती ने दिखाया। उन्होंने भाजपा सांसद रामकृपाल यादव से न केवल पिछली हार का बदला लिया है, बल्कि पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट पर पहली बार राजद का कोई उम्मीदवार जीता है। दो बार से चुनाव हार रही थी मीसा भारती। सबसे बड़ी बात तो यह है कि खुद पाटलिपुत्रा सीट पर लालू प्रसाद यादव भी राजद को जीत नहीं दिलवा पाए थे और लेकिन उनका बदला मीसा भारती ने पूरा किया। वहीं अब दूसरे सीट की तरफ चलते हैं। कुछ ऐसा ही कहानी जहानाबाद से देखने को मिला है, जहां पर आरजेडी के उम्मीदवार सुरेंद्र यादव भी हैं। पिछले चुनाव में उन्हें जदयू के चंद्रेश्वर चंद्रवंशी से शिकस्त मिली थी। इस बार सुरेंद्र ने चंदेश्वर प्रसाद को एक लाख बयालीस हजार पांच सौ इक्यानवे वोटों से हराया है। इसी तरह मुजफ्फरपुर में भी पिछली बार भाजपा के अजय निषाद ने वीआईपी के साथ राजभूषण निषाद को पराजित किया था। इस बार भाजपा ने अजय निषाद का टिकट काटकर राजभूषण निषाद को ही अपना उम्मीदवार बनाया। राजभूषण निषाद ने अजय निषाद को पराजित कर हिसाब बराबर कर लिया है। इधर कटिहार में कांग्रेस के तारिक अनवर ने जदयू के उम्मीदवार चंद्र गोस्वामी को पराजित किया। 2019 में गोस्वामी ने उन्हें हराया था। इस बार तारिक अनवर ने अपना हिसाब चुकता कर लिया। देखिए, हमने चार लोकसभा सीटों के बारे में बताया, लेकिन इस बार सबसे ज्यादा चर्चा में कहीं ना कहीं पाटलिपुत्रा सीट रही, क्योंकि मीसा भारती लगातार तीसरी बार चुनाव लड़ रही थी और ऐसे में जिस प्रकार से सपोर्ट मिला मीसा भारती को, तो ये तो साफ हो गया है कि पाटलिपुत्रा की जनता अपना सांसद बदलना चाहती थी और यही कारण है कि भारी बहुमत से, जी हाँ, काफी ज्यादा वोटों के मार्जिन से मिशा भारती ने रामकृपाल यादव को हराया है। रामकृपाल यादव लगातार तीसरी बार हैट्रिक मारने के फिराक में थे, लेकिन पाटलिपुत्रा की जनता ने अच्छी खासी वोटों से मिशा भारती को जीत दिलाई है। और ये पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट से खुद लालू प्रसाद यादव भी चुनाव लड़ चुके थे, लेकिन वो भी हार चुके थे। और ऐसे में मिशा भारती ने न केवल अपना बदला पूरा किया, बल्कि अपने पिता की खोई हुई सीट जिन पर लालू यादव भी हार चुके थे, उन पर भी उन्हें जीत दिलाई। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।